नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Talk with Punit में। दोस्तों आज के इस नोटिफिकेशन में हम आपको बताने वाले हैं RCFL नई भर्ती 2020 के बारे में। राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड में तीन सौ तिरानवे पदों पर भर्ती आई है। यहाँ पर Officer की वैकेंसी है, Engineer की वैकेंसी है, इसके अलावा Fireman और ऑपरेटर की वैकेंसी है। दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और मास्टर डिग्री वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। साथ में किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। फॉर्म के भरने की लास्ट डेट 15 जुलाई 2020 तक आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी वैकेंसी के बारे में आज मैं आपको दूंगा सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको इसकी पूरी जानकारी समझ में आएगी। अदरवाइज़ आपको इसकी पूरी जानकारी नहीं मिलेगी अगर आप वीडियो को स्किप कर देंगे, ठीक है। तो कंप्लीट देखिए, पूरा देखिए, ठीक है। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। हम डेली रोजाना आपके लिए गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन लाते रहते हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स आज हम आपको बताने वाले हैं राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों ये जो कैटेगरी है ये गवर्नमेंट जॉब की कैटेगरी में आती है और अभी हाल ही में इसके नोटिफिकेशन नंबर 1 जून 2020 को रिलीज़ किया गया था और यहाँ पे बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। अगर हम वैकेंसी की बात करें तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के पदों पर भर्ती होगी। इसके अलावा Engineer की वैकेंसी है, असिस्टेंट Officer की वैकेंसी है, ऑपरेटर ट्रेनिंग की वैकेंसी है, बॉयलर ऑपरेटर और जूनियर Fireman की यहाँ पर वैकेंसी है। दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और मास्टर डिग्री वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, सभी के लिए वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर तीन सौ तिरानवे पदों पर भर्ती होगी और जॉब लोकेशन आपका अक्रॉस इंडिया यानी कि ऑल ओवर इंडिया आपकी पोस्टिंग होगी। दोस्तों फॉर्म की शुरुआत उनतीस जून 2020 से हो गई है और फॉर्म के भरने की जो लास्ट डेट है वो है पंद्रह जून और सॉरी पंद्रह जुलाई तक। पंद्रह जुलाई तक आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और इसका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा वो आपका 16 अगस्त को आपका एग्ज़ाम किया जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम की डेट अगर चेंज होती है तो आपको हम नोटिफिकेशन दे देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी इसका कोई नया अपडेट आएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अकॉर्डिंग टू Official Notification अभी आपका 16 अगस्त तक एग्ज़ाम होगा, ठीक है। 16 अगस्त को आपका एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगा। अगर डेट में कोई चेंज वेंज होंगी तो आपको हम नोटिफिकेशन दे देंगे। वहीं अगर हम बात करें इसके ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में तो RCFL limited इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। आप यहाँ पे जाकर के इसकी सारी जानकारी को चेक कर सकते हैं। ये लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें वैकेंसी के डिटेल के बारे में तो जैसा कि मैंने बताया था तीन सौ तिरानवे पदों पर भर्ती होगी और बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। सैलरी भी आपको यहाँ पर अच्छा खासा मिलेगा। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं किस पोस्ट की कितनी सीटें हैं और क्या आपको सैलरी पैकेज मिलेगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले मैनेजमेंट ट्रेनिंग की तो यहाँ पर एक सौ छियासी सीटें हैं। इसके अलावा Engineer की यहाँ पर 10 सीटें, असिस्टेंट ऑफिसर की यहाँ पर चौदह सीटें और ऑफिसर की यहाँ पर दस सीटें हैं। सैलरी आपको मिलेगा चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार रुपये तक का पर मंथ, ठीक है। ये आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग वेरी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो सैलरी का जो लेवल होगा वो आपका चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पर ऑपरेटर ट्रेनिंग की तो यहाँ पर एक सौ पच्चीस सीटें हैं। सैलरी आपको मिलेगा बाईस हज़ार से लेकर के साठ हज़ार रुपये पर मंथ। बॉयलर ऑपरेटर की यहाँ पर पच्चीस सीटें हैं, यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगा वो बीस हज़ार से लेकर के पचपन हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा। जूनियर Fireman की यहाँ पर तेईस सीटें हैं, सैलरी आपको अट्ठारह हज़ार से लेकर के बयालीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा। तो सैलरी पैकेज काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। RCFL में काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसी आई है, तो वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, ताकि आपके सभी फ्रेंड्स को इस वैकेंसी के बारे में जानकारी हो जाए। और तीन सौ तिरानवे पदों पर भर्ती है तो सिलेक्शन के चांसेस भी आपके बहुत ही ज़्यादा रहेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा वो आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग होगा। अगर हम बात करें यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर बी, बी टेक और बी एस सी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अब किस डिसिप्लिन यानी किस ट्रेड में क्या होना चाहिए उसके लिए आप इसके Official Notification को एक बार चेक कर लीजिएगा। मैं आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन बता दे रहा हूँ, आप लोग डिटेल में इसके Official Notification को चेक कर लीजिएगा। वहीं अगर हम बात करें Engineer के लिए तो बी, बी टेक और बी एस सी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। बी एस सी यहाँ पर केमिकल में मांगा हुआ है, ठीक है, बी, बी टेक भी आपका केमिकल में ही मांगा हुआ है। वहीं अगर हम बात करें असिस्टेंट ऑफिसर के लिए तो बी टेक एग्रीकल्चर वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही जिन्होंने एग्रीकल्चर में ग्रेजुएशन कर रखा है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें ऑफिसर के लिए तो साइंस, इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर ग्रेजुएशन और एमबीए वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ऑपरेटर ट्रेनिंग के लिए बीएससी केमिस्ट्री डिग्री वाले और फिजिक्स और डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें बॉयलर ऑपरेटर के लिए तो अगर आप दसवीं पास हैं और कॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जूनियर Fireman के लिए दसवीं पास मांगा हुआ है, साथ में यहाँ पे सिक्स मंथ का full time residential fireman certificate अगर आपके पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो आप एक बार डिटेल में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी के लिए आप इसके Official Notification को एक बार चेक कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पर एज लिमिट के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर मिनिमम 18 साल से लेकर के आप लोग 35 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और ये भी आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग होगा। मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए 25 साल, Engineer के लिए 35 साल, असिस्टेंट ऑफिसर के लिए 28 साल, ऑफिसर के यहाँ पर 32 साल, इसके अलावा ऑपरेटर ट्रेनिंग या जूनियर Fireman के 27 साल और बॉयलर ऑपरेटर के यहाँ पर 30 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आपको एज में रिडक्शन भी मिल जाएगा, जो कि गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एस सी एस टी के लिए पाँच साल का और ओ बी सी के लिए तीन साल का होता है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट और सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका पर्सनल इंटरव्यू, ठीक है, आपका एक एग्जाम होगा और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा।
उसके अलावा अगर हम बात करें जो ऑपरेटर की वैकेंसी है और जूनियर Fireman की वैकेंसी है, उसके लिए आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा और यहाँ पे आपका एक ट्रेड टेस्ट भी होगा, ठीक है। तो सारी जानकारी आपको इसके Official Notification में मिल जाएगी। एप्लीकेशन की बात करें तो इसका जो एप्लीकेशन मोड है वो आपको इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस मैं आपको बता देता हूँ, एक हज़ार का एप्लीकेशन फ़ीस है एमटी Engineer और Officer की कैटेगरी के लिए। इसके अलावा अगर आप वर्कर की कैटेगरी के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको सात सौ रुपये का फ़ी देना होगा। और यहाँ पर S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर कोई भी एग्जामिनेशन फ़ीस आपको नहीं देना होगा, कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपको नहीं देना होगा। सिर्फ जनरल, ओबीसी और एस सी एस टी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। और साथ ही पोस्ट के अकॉर्डिंग अगर आप एमटी Engineer Officer के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको एक हज़ार का एप्लीकेशन फ़ीस, और अगर आप वर्कर कैटेगरी के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको सात सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस देना होगा। बात करें मोड ऑफ पेमेंट के लिए तो इसका जो पेमेंट होगा ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, debit card, credit card, master card, ठीक है, नहीं इंटरनेट बैंकिंग, किसी भी माध्यम से आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक Official Notification मिलेगा। सबसे पहले आपको उसको डाउनलोड करना है, अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। पूरी जानकारी हो जाने के बाद ही आपको Apply Now के लिंक पर क्लिक करके इस फॉर्म को फिलअप करना है। अगर आपको पूरी जानकारी नहीं है तो आप इस फॉर्म को फिलअप मत कीजिएगा, पहले अपना डाउट को क्लियर कर लीजिए, उसके बाद आप इस फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा, क्योंकि आपके पैसे वेस्ट ना जाए, ठीक है। आप फॉर्म फिलअप कर देंगे, कुछ अगर आप गलत फॉर्म फिलअप कर देंगे तो बाद में आपको इसका प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो पूरी जानकारी मुझसे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद आप इसके फॉर्म को आराम से फिलअप कर लीजिएगा। पंद्रह जुलाई तक की डेट है, ठीक है। तो अप्लाई कैसे करना है वो पूरा मैं आपको बता देता हूँ। नीचे Apply Now का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर आपको पूरी जो भी डिटेल पूछी जाएगी वो तो आपको देनी है। उसके बाद फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करना है, ठीक है, पेमेंट करना है और एप्लीकेशन फॉर्म को एक बार फाइनल सबमिट करने से पहले एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग फाइनल सबमिट कीजिएगा, तब वो आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो सारी जानकारी नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Official Notification में दिया हुआ है। Apply Now का भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप लोग जाके चेक कर लीजिए। कोई भी डाउट होगा तो आप लोग मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे Facebook Page को भी लाइक कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद। और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे Facebook Page को भी लाइक कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद। और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे Facebook Page को भी लाइक कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद। और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे Facebook Page को भी लाइक कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।